Good morning to all. I am Ravika from SIMT Nakodar. हमने बच्चों जो आज का टॉपिक करना है वो करने हैं स्टेप्स इन प्लानिंग प्रोसेस। सबसे पहले अगर हम स्टेप्स की बात करते हैं प्लानिंग प्रोसेस की, तो ये बेसिक थ्री स्टेप्स की होती है। स्टेप ए में जो है वो हमने सबसे पहले एनालाइज करना है और इसमें हमने जो है शेयर्ड वैल्यू एक्सपीरियंस जो है वो स्टाफ के या बोर्ड के करने हैं। हमने प्लान करनी है मीटिंग या एक वर्कशॉप ताकि हम जो है फैसिलिटेट कर सकें स्ट्रैटेजिक प्लानिंग, ठीक है। सेकंड जो है वो है हमारा मिशन स्टेटमेंट, ठीक है। जो हमारा स्टेप बी है उसमें हमने जो है रिव्यू करना है या अपडेट करना है या प्रिपेयर करना है एक मिशन स्टेटमेंट, ठीक है, किसके लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए, ठीक है। स्टेप सी, ठीक है, एनालाइज द ऑर्गेनाइजेशन या फिर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। इसमें जो है पेस्ट यानी कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल और टेक्नोलॉजिकल फैक्टर्स जो हैं वो हम लेके चलेंगे जो कि हमारे एक्सटर्नल के साथ डील करते हैं। साथ ही साथ जो है हम इंटरनल एनवायरनमेंट को भी लेके चलेंगे जिसमें हमारे पास रिसोर्स, इनपुट, प्रोसेस या फिर परफॉर्मेंस जो होती है वो हमारे आउटपुट की आती है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं प्लानिंग प्रोसेस की, तो जनरली ये तीन चीज़ों में या थ्री स्टेप्स में जो है वो हम डिफाइन कर सकते हैं। इसमें शेयर्ड वैल्यू या एक्सपीरियंसेस होते हैं, दूसरा जो है मिशन स्टेटमेंट होती है, तीसरा जो है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होता है या फिर इंटरनल एनवायरनमेंट जो है वो हमारे पास आता है, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे नेक्स्ट स्टेप्स हैं वो हैं D E F and G, ठीक है। लास्ट, अब देखो स्टेप जो है वो फर्स्ट थ्री हमने कर लिए, अब हम करेंगे नेक्स्ट, ठीक है। हमने एक स्वॉट करना है। अगर हम स्वॉट की बात करें, स्वॉट का मतलब है स्ट्रेंथ, वीकनेस, ठीक है, टेक्नोलॉजी और अपॉर्चुनिटीज़, ठीक है। ये जो है ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन की इंटरनल स्ट्रेंथ क्या है, हमारे पास वीकनेस क्या है, एक्सटर्नल अपॉर्चुनिटीज़ क्या है एंड थ्रेट्स क्या हैं, ये सारी चीज़ें जो है हम इसमें लेकर चलते हैं। यानी कि स्वॉट का मतलब है आपको आपकी स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स जो हैं वो पता हो, ठीक है। या इसमें जो है आपने पहले से ही असेस करना है अपनी ऑर्गेनाइजेशन की या इंटरनल स्ट्रेंथ, वीकनेस या फिर एक्सटर्नल अपॉर्चुनिटी या फिर स्ट्रेंथ, ठीक है। स्टेप ई क्या है कि हमने जो है क्रिएट करना है स्मॉलर ग्रुप और इसमें जो है हमने ज़्यादा डेप्थ में जाना है या फिर प्लानिंग एक्टिविटीज़ जो हैं वो की एरियाज़ में हमने करनी है। स्टेप एफ जो है वो क्या है कि हमने रिव्यू करना है ऑर्गेनाइजेशंस का या फिर एग्जिस्टिंग स्ट्रैटेजिक प्लान का, ठीक है।
इसमें जो है हमने आइडेंटिफाई करने हैं आस्पेक्ट्स को जो कि हमारा जो है प्लान है और ये जो है स्टिल स्ट्रैटेजिक जो है वो होता है, ठीक है। और इसमें जो है कोई longer strategic due to the change in environment जो है वो नहीं आता है और इसमें गैप्स जो हैं या न्यू इश्यूज जो हैं वो हमने देखने हैं और ये जो है हम एड्रेस करेंगे एक रिवाइज्ड प्लान के अंदर, ठीक है। स्टेप जी जो है वो क्या है, विजन, कि आपने जो है आउटलाइन करना है कि आप कहाँ तक क्या देखना चाहते हैं और जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन जो है वो थ्री टू फाइव ईयर्स के अंदर जो है अपने विजन ऑफ सक्सेस को देखेगी। और इसके बाद स्टेप एच जो है उसमें क्या है, आपने आइडेंटिफाई करना है स्ट्रैटेजिक इशू को जो कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ डील करती है। तो अगर जब हम इसका एक रिव्यू लेते हैं, सबसे अपने पहले अपने वैल्यूज़ या शेयर्स को एक्सपीरियंस को क्या करना है, शेयर करना है। फिर आपने एक मिशन स्टेटमेंट बनानी है, फिर आपने एक्सटर्नल या एनवायरनमेंट को देखना है, फिर आपने एक स्वॉट करना है, उसके बाद आपने प्लानिंग करनी है एक्टिविटीज़ को स्मॉलर ग्रुप्स के लिए, फिर आपने जो है ऑर्गेनाइजेशन की एग्जिस्टिंग Strategic plan को रिव्यू करना है, फिर आपने जो है अपना विजन जो है वो देखना है, फिर आपको पता होना चाहिए गैप्स वगैरह क्या है, एंड लास्ट में जो है आपने ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रैटेजिक इश्यूज को फेस करना है, ठीक है। अब स्टेप्स जो हैं वो Strategic planning process में हैं आई एंड जे, यानी कि उसके बाद आपने जो है फॉर्मुलेट करने हैं अपने गोल्स, ठीक है। आपने अपने गोल्स बनाने हैं, स्ट्रैटेजिक बिहेवियर देखना है ताकि जो है हम मेजर इश्यूज़ को जो है वो फेस कर सकें जो कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का है, या आपने इंश्योर करना है कि ये जो है ज़्यादा ग्रोथ या सस्टेनेबिलिटी जो है वो नहीं है, ठीक है। आपने डेवलप करना है वर्क प्लान्स को जिसमें जो है शो कर रहा है स्पेसिफिक एक्टिविटीज़ या पर्सन जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, रिसोर्स के लिए जिसमें हमें ज़रूरत है, इसमें परफॉर्मेंस को हमने मेजर करना है, ठीक है। स्टेप के जो है उसमें आपने नेक्स्ट स्टेप्स जो हैं वो अपने रिसोर्सेज के देखने हैं, आपने उसमें जो है मोबिलाइज करना है अपने रिसोर्सेज को और आपने एक क्रिएट करना है सस्टेनेबिलिटी या फाइनेंशियल प्लान जो कि आपकी कॉस्ट को या एक्टिविटीज़ को देखेगा। उसके बाद जो है आपके पास के के बाद जो है नेक्स्ट स्टेप है कि अपने रिसोर्सेज देखने हैं कौन कौन से हैं। Then उसके बाद आपने स्टेप एल पे जाना है, ठीक है। ये जो है प्रिपेयर करेगा एक written detail five year strategic plan जिसमें mission, environment, situational analysis, strategic issues, goals या स्ट्रैटेजिक ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो आएँगे। ये जो है सस्टेनेबिलिटी या फाइनेंशियल प्लान्स जो है या इवैल्यूएशन प्रोसीजर्स जो हैं वो आएँगे, ठीक है? नेक्स्ट जो है आपने इम्प्लीमेंट करना है, जो भी आपने ये सारा कुछ प्लान प्रोसीजर स्ट्रैटेजीज की हैं, ठीक है? इसके बाद जो है आपने इनको क्या करना है इम्प्लीमेंट करना है इंस्टीट्यूशनलाइज करना है, ताकि आप जो है प्लान्स बना सकें या अपनी परफॉर्मेंस को सेट कर सकें या स्टैंडर्ड्स को सेट कर सकें, आप अपनी डिसीजन मेकिंग अच्छी कर सकें, प्लानिंग कर सकें, मॉनिटरिंग कर सकें कि आप उसे देख पाएँ, ठीक है? स्टेप एन जो है ये सारी चीज़ों का एक तरह से निचोड़ है कि आपने इम्प्लीमेंट क्या किया था, ठीक है, प्लान क्या बनाए थे, परफॉर्मेंस कैसे थी, स्टैंडर्ड्स क्या थे, डिसीजन मेकिंग कैसे हुई है, मॉनिटरिंग कैसे हुई है, प्लानिंग कैसे हुई है, रिसोर्स का मोबिलाइजेशन कैसे हुआ है, एलोकेशन कैसे हुई है, यूज़ या रिव्यूज़ जो हैं वो क्या हैं, या प्लान जो है सिस्टमेटिकली क्या है, अपडेट करेंगे या रिवाइज करेंगे, और टू टू थ्री इयर्स में अगर जो हमें ज़रूरत है तो हम क्या करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमने देखनी है, ये जो है हमारे स्टेप्स हैं, ठीक है। इसमें कोई भी प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हैं। Thank you class.